Hello dear student, आप सभी का हमारे YouTube channel पे एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो यहाँ पे हम लेके आए हैं bpsc tre PGT का क्वेश्चन पेपर। यहाँ पे देखिए अदर सब्जेक्ट भी है, लेकिन हम Botany के क्वेश्चन देखेंगे। और ये क्वेश्चन आप जब देखेंगे ना, बड़ा ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन है। जो लोग हमारे ग्रुप में जुड़े हैं, कोर्स से जुड़े हैं, तो पेपर सॉल्व कराने से पहले अगर मैं आपको बताना चाहूँ कि अगर आप Botany के लिए तैयारी कर रहे हैं, Assistant professor के लिए, CUET के लिए, तो आप देखो ये हमारा टेस्ट सीरीज है, इधर कोर्स है, इस वाले कोर्स में आओगे तो इसमें आपको सारा कुछ मिलेगा कंटेंट। और ये अभी ना 8 सितंबर को बता रहे हैं, ये ऑनगोइंग बैच है, शुरू हुआ है अभी, न्यू बैच है। तो आप किसी भी बैच में ज्वाइन हो सकते हो, zoology, Botany, life science, CUET के लिए भी है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा हमारे स्टोर का, वहाँ से आप जाके ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो और ज्वाइन भी कर सकते हो। तो चलो एक एक क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन मैं पढ़ूंगा, पहले आप करना आंसर गेस, फिर मैं आपको राइट आंसर बताऊंगा। तो आपको यहाँ पे दिया गया है पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या दिया है कि जो आपका रीजन रिजर्पाइन ड्रग है वो कहाँ से निकाला जाता है। तो रिजर्पाइन ड्रग जो है आपका राउल्फिया सर्पेंटीना से निकाला जाता है। कहाँ से निकाला जाता है? रूट से निकाला जाता है। और ये किस फैमिली से बिलोंग करती है? एपोसायानेसी से बिलोंग करती है ना, एपोसायानेसी से। और ये ब्लड प्रेशर और मेंटल डिसऑर्डर को कंट्रोल करने में काम होता है। सेंथलम अल्बम एक तरह का पैरासाइट प्लांट है। एट्रोपा बेलाडोना सोलेनेसी से एट्रोपिन ड्रग निकाला जाता है। तो आंसर ए आएगा। अगला चलिए देखते हैं, which of the following group exhibit higher number of species. तो सबसे हाई नंबर ऑफ स्पीसीज किसका होता है? तो हाई नंबर ऑफ स्पीसीज होता है आपका फंजाई का, तो सी जाएगा। इसमें मतलब जो बहुत सारी टेक्निक दी गई हैं, क्या कॉमन है यहाँ पे, तो जैसे इन विट्रो फर्टिलाइजेशन हो गया, टिश्यू कल्चर प्रोपेगेशन हो गया, क्रायो प्रिजर्वेशन। तो ये सब जब आप बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन पढ़ोगे तो वहाँ पे इन सीटू और इक्स सीटू होता है। तो ये सब किसका मेथड है? इक्स सीटू, मतलब इन जो सीड वुड होता है एक जगह से दूसरे जगह ले जाके प्रोटेक्ट करते हैं। तो सी आएगा इसका आंसर। Got it. अगला हमारा क्वेश्चन है कि जो अर्थ समिट हुआ था रियो डी जेनेरो, ठीक है, उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है, तो वही मतलब है कि एक समिट हुआ था रियो डी जेनेरो उन्नीस सौ बानवे में, तो इसे हम अर्थ समिट बोलते हैं। दो हज़ार दो में क्या हुआ था? वो हुआ था वर्ल्ड समिट, ठीक है। मैं ये मैब होगा, मैब प्रोग्राम होगा, मैं एन एन बायोस्फीयर प्रोग्राम करके, ठीक है। लंग ऑफ द प्लेनेट या लंग ऑफ अर्थ किसे बोलते हैं? तो अमेजन रेन फॉरेस्ट को बोलते हैं, ठीक है, अमेजेनियन रेन फॉरेस्ट को, ठीक है। यहाँ पे ढेर सारे प्लांट पाए जाते हैं जो हमारे धरती पे ऑक्सीजन को बनाए रखने में काम करते हैं। एगरोज जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में एगरोज जो यूज होता है सी वीड से निकाला जाता है, रेड एल्गी से, जिलेडियम, ग्रेसिलेरिया, इन सबसे। तो इसका कहाँ पे यूज करते हैं मेनली? तो इसका यूज देखो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में होगा। टिश्यू कल्चर में थोड़ा सा मीडिया की तरह कर सकते हैं, लेकिन मोर देन वन नहीं जाएंगे, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस हमारा ज़्यादा सही होगा ना।
अगला हमारा क्वेश्चन क्या है, इंग्लिश वाला ही देखेंगे हम। The enzyme catalysing the removal of nucleotide from the end of DNA, तो एंड ऑफ द डीएनए रहेगा तो एक्सोन्यूक्लिएज रहेगा, और अगर किसी स्पेसिफिक रिस्ट्रिक्शन साइट पे रहेगा तो उसको रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज कहेंगे। ठीक है, लाइगेज क्या करता है, बीट्स ऑफ डीएनए को जोड़ने का काम करता है। PCR polymerase chain reaction Kary Mullis ने खोजा था। स्मॉल फ्रेगमेंट ऑफ डीएनए को, मतलब कुछ डीएनए के फ्रेगमेंट को लार्ज अमाउंट में प्रोड्यूस करने के लिए करते हैं। तो यहाँ पे पहले डीनेचुरेशन होता है, फिर कहाँ क्या होता है, एनेलिंग होता है, फिर एक्सटेंशन होता है, अलग अलग टेम्परेचर होता है। कमेंट सेक्शन में आप बताना अगर देख रहे हो तो डीनेचुरेशन का, एनेलिंग का और एक्सटेंशन का क्या टेम्परेचर होता है, किस टेम्परेचर पे काम करते हैं। The antibiotic are used in the genetic engineering, तो जो एंटीबायोटिक यूज किया जाता है वो एक्चुअली में रिकॉम्बिनेंट और नॉन रिकॉम्बिनेंट को पहचानने के लिए काम किया जाता है, तो उसे हम सिलेक्टेबल मार्कर बोलते हैं। अगर आप पढ़े होंगे, हमारे ग्रुप में होंगे, कोर्स में अगर ज्वाइन होंगे तो देख रहे होंगे ये सब बड़े ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन है। The most important feature in plasmid to be used as vector, तो देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर दे रहा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट दे रहा है, तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फीचर एक्चुअली में होता है ओरिसाइट, ओरिजिन ऑफ रिप्लिकेटर। लेकिन ये भी सिलेक्टेबल मार्कर भी इंपॉर्टेंट है, इसका साइज भी इंपॉर्टेंट है, तो मोर देन वन आएगा इसका राइट आंसर। ठीक है, यहाँ पे अगर मोस्ट ना करके कहता हूँ इंपॉर्टेंट फीचर तो बस ये लगा, मतलब इंपॉर्टेंट फीचर रहता तो ज़्यादा सही होता डी के साथ, लेकिन मोस्ट दिया तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो ये है, लेकिन ये तीनों जरूरी है तो हम डी के साथ जाएंगे। जियाक का फुल फॉर्म क्या है, तो जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी इसका फुल फॉर्म है। जो भी नया आप जीएमओ बनाते हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म बनाते हैं, तो उसको जियाक परमिशन देता है, तो जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी। अगला हमारा क्वेश्चन है बायोपायरेसी क्या है, तो बायोपायरेसी है exploitation of the resources of another without the proper authentication, मतलब किसी दूसरे का सामान है, किसी दूसरे ने डिस्कवरी की है, उसका आप कॉपी कर रहे हो, चुरा रहे हो, तो दैट इज द बायोपायरेसी। ठीक है, गोल्डन राइस क्या है, तो पुत्रिकोस ने बनाया था, तो ये ट्रांसजेनिक राइस होता है जिसके पास बीटा कैरोटीन का जीन होता है, जिससे कि विटामिन ए का सिंथेसिस वहाँ पे ज़्यादा बढ़ जाता है, तो रतौंधी नाइट ब्लाइंडनेस को ट्रीट करने में यूज होता है, तो ए आएगा इसका right answer. The first clinical gene therapy किसको दिया गया था, तो फर्स्ट क्लिनिकल जीन थेरेपी एक चार ईयर की लड़की थी जिसको किस कौन सी डिफिशियंसी हो गया था, डिजीज हुआ था S C I D, severe combined immuno deficiency disease हुआ था, कहाँ जहाँ पे ए डी ए जीन काम नहीं कर रहा था आपका। ठीक है भाई, अगला हमारा क्वेश्चन है प्रोटोटॉक्सिन क्या होता है, तो प्रोटोटॉक्सिन जो तो होता है इनएक्टिव टॉक्सिन होता है, वो बाद में एक्टिवेट किया जा सकता है, तो इनएक्टिव टॉक्सिन को प्रोटोटॉक्सिन बोलते हैं। पिरामिड ऑफ एनर्जी जब आप पढ़ोगे, एल्टन ने ये सब पिरामिड वाला कॉन्सेप्ट दिया था, pyramid of energy, biomass and number का। तो देखो बायोमास और नंबर का इन्वर्टेड हो सकता है, लेकिन एनर्जी का पिरामिड ऑलवेज अपराइट होता है और सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स को फॉलो करता है।
ठीक है भाई। Fungi and bacteria are decomposer because ये क्या होते हैं, फंजाई और बैक्टीरिया डिकम्पोजर होते हैं। तो ये देखो हेटेरोट्रॉफ होंगे और सेप्रोट्रॉफ होंगे। तो यहाँ पे मोर देन वन ऑप्शन, अच्छा यहाँ पे टू और फोर दिया हुआ है तो इसके साथ जाएंगे, ये भी जा सकते हैं। देखो ऐसे क्वेश्चन में थोड़ा सा कंफ्यूजन है, more than one of the above, अच्छा लेकिन ऑप्शन तो यहाँ से कंसिडर करेंगे तो ये वाला आएगा। अगला हमारा क्वेश्चन है कि जो फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशन होता है प्लांट के द्वारा कितना परसेंटेज में कैप्चर किया जाता है, तो वो टू टू टेन परसेंट होता है, सारा नहीं कैप्चर करते हैं, रिफ्लेक्ट कर देते हैं। फंक्शनल यूनिट क्या है इकोसिस्टम का, तो देखो फंक्शनल यूनिट जो है जैसे डीकम्पोजिशन हो गया, न्यूट्रिएंट साइक्लिंग हो गया, प्रोडक्टिविटी हो गया, तो सब फंक्शनल रोल प्ले करते हैं, फंक्शनल यूनिट की तरह काम करते हैं इकोसिस्टम में। अगर इनमें से कोई नहीं होगा तो इकोसिस्टम रन ही नहीं होगा। तो more than one of the above होगा राइट आंसर यहाँ पे। Degradation of detritus into simpler organic substance by bacteria और फंजाई, तो इसको हम क्या कहते हैं, कैटाबोलिज्म कहते हैं। अगर यही केचुआ के द्वारा होता, अर्थवार्म कराता तो फ्रेगमेंटेशन कहते हैं। लीचिंग क्या होता है, ऊपर का मिनरल जो होता है परकोलेट ऐसे ऊपर वाले लेयर से निकल के नीचे वाले में चले जाए तो लीचिंग कहते हैं उसे, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा, कैटाबोलिज्म आएगा। बीपीएससी में बड़ा सिंपल सिंपल आता है ज़्यादा, अगर आप देखो एनसीईआरटी लेवल की चीज़ें आ रही हैं, और ये जो जैसे बीपीएससी का पेपर है, आप MSC entrance Assistant professor में भी जाओगे ऐसा ही क्वेश्चन आता है। देखो the rate of biomass production, इसको हम प्रोडक्टिविटी बोलते हैं, तो प्राइमरी सेकेंडरी ये सब हम जानते हैं। स्ट्रैटिफिकेशन क्या होता है, vertical distribution of the plant community, ठीक है। मिनरलाइजेशन तो आप जानते हैं। ड्यूरिंग माइक्रोस्पोरोजेनेसिस मियोसिस कहाँ पे होता है, तो मियोसिस कहाँ पे होगा, जो डिप्लॉयड होगा, तो ये देखो हैप्लॉयड होगा, ये भी हैप्लॉयड ही रहेगा, ये रहेगा डिप्लॉयड, तो मियोसिस यही माइक्रोस्पोर मदर सेल में रहेगा। बाइलोब्ड एंथर है तो क्या रहेगा, बाइलोब्ड जो एंथर होता है आपका, तो इसमें क्या रहता है, यहाँ पे आपका टू थीका रहेगा और चार माइक्रोस्पोरेंजिया रहेगा, तो आंसर ये आएगा। हाँ चार में माइक्रोस्पोरेंजिया रहेगा ना भाई, चार थीका तो नहीं होगा ना। अगला हमारा क्वेश्चन है, चूज करना आपको करेक्ट स्टेटमेंट को। क्लिस्टोगैमी फ्लावर एग्जिबिट ऑटोगेमी, हाँ क्लिस्टोगैमी मतलब जो क्लोज फ्लावर होते हैं वो हमेशा ऑटोगेमी शो करते हैं, मतलब सेल्फ पॉलिनेशन, सही है। चैस्मोगैमस फ्लावर ऑलवेज एग्जिबिट जिएटनोगेमी, नहीं भाई हमेशा जरूरी नहीं कि जो खुला हुआ फ्लावर है उसमें दूसरे, मतलब जिएटनोगेमी क्या होता है कि एक ही प्लांट के ऊपर दो अलग अलग फ्लावर रहेंगे, तो एक फ्लावर में से पॉलन निकल के दूसरे फ्लावर पे जाएगा, तो चैस्मोगैमी ऑटो चैस्मोगैमस फ्लावर में ऑटोगेमी भी हो सकता है। Chasmogamous flower never exhibit autogamy, गलत बात है, तो हमारा आंसर तो ए आ जाएगा।
In the embryo of typical dicot and grass true homologous. Homologous क्या है भाई? जिसका ओरिजिन सेम हो लेकिन काम अलग अलग हो। तो देखो ओरिजिन हाइपोकोटाइल और रेडिकल, ये भी एक जगह से ओरिजिन। कॉटिलिडन्स हम डाइकाट में कहेंगे, स्कुटेलम हम मोनोकाट में कहेंगे, ये भी है। कोलिराइजा, ये देखो रूट के ऊपर कवरिंग रहेगा, ये हमारा स्टेम के ऊपर रहेगा, तो ये भी सेम सेम ऐसे करके, तो ये क्या है, मोर देन वन हो जाएगा। कोकोनट जो वाटर होता है वो क्या होता है, फ्री न्यूक्लियर इंडोस्पर्म होता है कोकोनट वाटर। और जो नारियल आप खाते हो वाइट कलर वाला, वो सेलुलर होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, कर्नल बोलते हैं, kernel. Pollen grain are well preserve, जो पॉलन ग्रेन होते हैं फॉसिल के फॉर्म में प्रिजर्व हो जाते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि वहाँ पे स्पोरोपॉलिनिन, दुनिया का सबसे हार्डेस्ट मटेरियल जिसको कोई भी एंजाइम डिग्रेडेड नहीं कर सकता है ना। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। What is the number of chromosome retaining the gene of alpha and beta thalassemia? तो अल्फा के लिए सिक्सटीन होता है और बीटा के लिए इलेवन होता है, तो ये क्वेश्चन बढ़िया है। सिकल सेल एनीमिया होता है तो यहाँ पे पॉइंट म्यूटेशन होता है, तो यहाँ पे क्या होता है, वैलिन आपका क्या होता है, किससे बदल जाता है आपका, जी ए जी बदल जाता है आपका जी यू जी से, ठीक है, तो पहला आ जाएगा। The phenomena when an organism is created with the increase abnormal number of chromosome, तो इसको हम एन्यूप्लॉइडी कहेंगे, कम या ज़्यादा हो सकता है। प्लियोट्रॉपी क्या होता है, जब एक जीन रहे मल्टीपल इफेक्ट को कंट्रोल करते हैं, मल्टीपल करेक्टर को, तो उसे कहेंगे one one gene exhibit multiple trait, when multiple gene control multiple trait, नहीं ये नहीं होगा, तो बी आएगा आंसर। कंडेंसेशन ऑफ क्रोमोसोम कब होता है, तो कंडेंसेशन ऑफ क्रोमोसोम आपका मेटाफेज फर्स्ट में होने, कंडेंसेशन ऑफ क्रोमोसोम है ना, तो मेटाफेज फर्स्ट में होगा। Cell do not further divide at which of the following stage, तो सेल जब होते हैं जी जीरो फेज में पहुंच जाते हैं ना, डिवाइड नहीं होते हैं, रुक जाते हैं। प्रोकैरियोटिक राइबोसोम का सब यूनिट क्या होता है, तो थर्टी प्लस फिफ्टी होता है, और ये क्या है, यूकैरियोटिक का है सब यूनिट। ऐसा कौन सा ऑर्गेनेल है जिससे बेसल ग्रेनुल, सीलिया और फ्लैजेला बनता है, तो ये सेंट्रोसोम से बनता है भाई। देखो कुछ बताने लायक है ही नहीं। अब जैसे ये है, based on the type of pigment plastid can be classify, तो प्लास्टिड को हम ल्यूकोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट, इलियोप्लास्ट सब में क्लासीफाई कर सकते हैं, तो more than one of the above. Fluid mosaic model किसने दिया था, तो फ्लूइड मोज़ेक मॉडल दिया था सिंगर एंड निकोलसन ने। रॉबर्ट ब्राउन ने न्यूक्लियस की खोज की थी, स्लाइडन एंड स्वान ने दिया था cell theory. Bakanae disease of rice क्या कराता था भाई, जिब्रेला फ्यूजिकुराई कराता था, तभी कुरोसावा ने उन्नीस सौ छब्बीस में जिब्रेलिन खोज लिया था। अल्टरनेरिया सोलेनी कराता है अर्ली ब्लाइट, क्या कराता है, अर्ली ब्लाइट कराता है। साइटोस्केलेटन का काम देखो, सेल को मोर्टेलिटी प्रोवाइड करने में, सेल को शेप सपोर्ट करेगा सेल ऑर्गेनेल को, तो ऑल ऑफ द एबव होगा यहाँ पे भी।
अगला हमारा क्वेश्चन है क्लोज्ड, ऐसा क्या होगा जो क्लोज्ड वेस्कुलर बंडल में एब्सेंट रहेगा? तो देखो कैम्बियम नहीं रहेगा क्लोज में, क्योंकि सेकेंडरी ग्रोथ की जरूरत नहीं है वहाँ पे। कॉर्टेक्स कहाँ किसके किसके बीच में पाया जाता है? तो कॉर्टेक्स पाया जाता है एपिडर्मिस के बीच में और इंडोडर्मिस के बीच में। Which are the following tissue are involve in the secondary growth in dicot plant? तो lateral meristem, vascular cambium, cork cambium सभी होंगे, तो more than one of the above यहाँ पे होगा। अगला क्वेश्चन है गैसेस एक्सचेंज करने के लिए प्लांट के पास क्या क्या रहता है? तो देखो लेंटिसेल से भी हो सकता है स्टेम के अंदर और स्टोमेटा से भी हो सकता है लीफ के अंदर, तो more than one of the above. इसमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन दिया गया है जो वाटर को कंडक्ट नहीं कराता है? तो हार्टवुड नहीं कराता है, सैपवुड और अल्बर्नम तो दोनों एक ही है। हार्टवुड को जैसे हम क्या बोलते हैं, ड्यूरामन बोलते हैं ना, ड्यूरामेन बोलते हैं। सैपवुड को अल्बर्नम ही बोलते हैं, तो ये हमारा राइट आंसर आ जाएगा, डेड हो जाता है। ग्रासेस में क्या होता है, कुछ एपिडर्मल लार्ज सेल होते हैं, इम्पटी कलरलेस सेल हो जाते हैं, जिसको हम मोटर सेल भी बोलते हैं, जो ट्रांसपायरेशन को रेट को कंट्रोल करते हैं। That is the bulliform cell, isobilateral adaxial surface पे पाया जाता है। सी फोर प्लांट में रुबिस्को कहाँ पे प्रेजेंट होता है? तो सी फोर प्लांट में रुबिस्को बंडल सी सेल में प्रेजेंट होता है, ठीक है। Which of the following is the product of light reaction in photosynthesis? तो लाइट रिएक्शन से देखो एन ए डी एच टू बनता है, ऑक्सीजन बनता है, एटीपी बनता है, तो more than one of the above होगा। How many turn of Calvin cycle are required for the formation of one glucose molecule? तो भैया सिक्स बार केल्विन साइकिल चलेगा तब एक ग्लूकोज बनता है। Before its entry into the Krebs cycle pyruvic acid molecule get converted into, तो पायरुविक एसिड कहाँ पे किसमें बदलता है? लिंक रिएक्शन के द्वारा एसिटिल कोएंजाइम ए में बदलता है। डी कार्बोक्सिलेशन कब होता है? तो डी कार्बोक्सिलेशन होता है आपका टीसीए साइकिल यानी क्रेब्स साइकिल में, ठीक है। दो डी कार्बोक्सिलेशन रिएक्शन होते हैं वहाँ पे। Cry protein cry first A B, तो क्राई फर्स्ट ए बी किसके लिए, क्राई फर्स्ट ए बी किसको कंट्रोल करता है? तो ये कंट्रोल करता है आपके कार्न बोरर को। Cry first A B control करता है कार्न बोरर को। क्यों चल नहीं रहा है? तो कार्न बोरर आएगा और कॉटन बोल वार्म के लिए होगा क्राई सेकेंड ए बी। अगला हमारा क्वेश्चन है, चलिए देखते हैं सिस्टमेटिक्स का क्या मतलब है। तो सिस्टमेटिक का मतलब होता है diversity of kind of organism and their relationship. मतलब हम देखते हैं कि ऑर्गेनिज्म में कितना डाइवर्सिटी और उसमें रिलेशन क्या है, ये सब हम सिस्टमेटिक्स में देखते हैं। Identification and study of organ system नहीं, आइडेंटिफिकेशन एंड प्रिजर्वेशन नहीं कराते भाई। बायोगैस के प्रोडक्शन के लिए कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म हेल्प करता है? तो वो आर्की बैक्टीरिया है आपका, मेथेनोजेंस। ऐसा कौन सा बैक्टीरिया है जो नाइट्रोजन को फिक्स कर सकता है? वो एनाबिना है, नास्टाक है, आसिलिटोरिया भी कर सकता है, तो ऑल ऑफ the देखो इनके पास ना हेटेरोसाइट करके होता है एक स्पेशल स्ट्रक्चर, लेकिन आसिलिटोरिया में हेटेरोसाइट नहीं होता, फिर भी यह नाइट्रोजन को फिक्स कर सकता।
अगला हमारा क्वेश्चन है, कंटाजियम वाइवम फ्लूइडम का कॉन्सेप्ट किसने दिया था? बेजरिंक ने दिया था। देखो इन्होंने वायरस की डिस्कवरी की थी, इन्होंने क्या किया था? वायरस की डिस्कवरी। इन्होंने क्या किया था? वायरस को क्रिस्टलाइज किया था। इन्होंने क्या किया था? क्रिस्टलाइज किया था। बेजरिंक ने कंटाजियम वाइवम फ्लूइडम। फंजाई इनपरफेक्टी क्या है भाई? ऐसा फंगल ग्रुप जहाँ पे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ना हो, उसको हम डस्टबिन ऑफ फंजाई या फंजाई इनपरफेक्टी बोलते हैं, ड्यूटेरोमाइसिटीज। कैरियोगैमी का मतलब क्या होता है? Fusion of two nuclei. Plasmogamy जो होता है फ्यूजिंग ऑफ साइटोप्लाज्म होता है। क्लोरोफाइसी से कौन कौन बिलोंग करता है? तो क्लोरोफाइसी से देखो कारा भी आ सकता है, वैसे कैरोफाइसी कहते हैं, लेकिन ये क्लोरोफाइसी में आएगा। वालवाक्स, यूलोथ्रिक्स, तो more than one of the above आएगा। Amphibian of the plant kingdom किसे बोलते हैं? तो ब्रायोफाइटा को बोलते हैं। Snake of the plant kingdom Pteridophyta को बोलते हैं। स्फैग्नम के लिए क्या करेक्ट है? तो आर्किगोनियम फ्लास्क शेप्ड होता है, एंथेरोजॉइड बाइफ्लैजिलेट होता है, मल्टी सेलुलर स्पोरोफाइट प्रोड्यूस होता है, तो more than one of the above. अगला क्वेश्चन है not an example of moss. तो मॉस का एग्जाम्पल मार्केंसिया नहीं है, ये दोनों तो आपको ब्रायोप्सिडा के मेंबर हैं, मॉस है। अगला क्वेश्चन है मैच कराना है, ग्रीन एल्गी स्पायरोगायरा है, ब्राउन एल्गी लेमिनेरिया है, रेड एल्गी पोरफायरा है, तो आपका मैच हो जाएगा ये। Which of the following statement is not true about Pteridophyta? तो यहाँ पे देखो वाटर इज रिक्वायर्ड होता है, अनडिफरेंशिएटेड वेस्कुलर टिश्यू मिलते हैं कह सकते हैं। Female gametophyte retain on parent नहीं, फीमेल गैमेटोफाइट का इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस होता है, तो सी आएगा इसका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है इनकरेक्ट मैच चूज करना है यहाँ पे। सीलो सिलोप्सिडा से टेरिस बिलोंग करेगा, सिलोप्सिडा टेरिस करता है नहीं, टेरोप्सिडा से टेरिस होता है ना, तो आंसर यही आ जाएगा। टेरोप्सिडा से डिएंसम करता है, लाइकोपोडियम सिलेजिनेला, लाइकोपोडियम लाइकोप्सिडा से करता है, लाइकोप्सिडा, अच्छा लाइकोप्सिडा सिलेजिनेला, सही है सही है, तो आंसर हमारा ए आ जाएगा। चूज द करेक्ट मैच। तो पाइनस के पास माइकोराइजा होता है, साइकस के पास क्लोराइड रूट होता है, साइकस के पास पिन्नेट लीव्स होता है, तो more than one of the above right answer हो जाएगा। सिकोया कहाँ से बिलोंग करता है? तो सिकोया दुनिया का सबसे बड़ा पेड़ जिम्नोस्पर्म से बिलोंग करता है। डिफरेंट ट्री पे मेल और फीमेल कोन कहाँ पे मिलता है? तो साइकस के पास होता है या डायोसियस प्लांट होता है ना। मेंबर ऑफ फाइकोमाइसिटीज कहाँ मिल सकते हैं? तो डिकोइंग वुड पे मिल सकते हैं, ओब्लिगेट पैरासाइट हो सकते हैं, एक्वाटिक हैबिटेट में मिल सकते हैं, more than one of the above. Mustard के ऊपर कौन पैरासाइट होता है? तो मस्टर्ड के ऊपर एल्ब्यूगो होता है जो वाइट रस्ट कराता है, वाइट रस्ट कराता है ना।
पक्सीनिया के द्वारा कौन सा डिजीज होता है? तो पक्सीनिया से देखो क्या होता है, क्वेश्चन थोड़ा सा गलत दे दिया भाई, अग-, मैं इसको नन ऑफ द एबव करूंगा। पक्सीनिया देखो ब्लैक रस्ट होता है भाई, ब्लैक रस्ट होता है ना, पक्सीनिया से ब्लैक रस्ट होता है, ब्लैक रस्ट ऑफ हीट होता है। वाइट रस्ट तो एल्बिगोस होता है जिसको हम सिस्टोपस कैंडिडस बोलते हैं। लिंसेड रस्ट मेलमस्पोरा से होता है, मेलमस्पोरा लिनी से। विल्ट डिजीज किससे होता है? फ्यूजेरियम से होता है ना, फ्यूजेरियम से होता है। तो इसका answer none of the above मैं मारूंगा, लेकिन आंसर दिया होगा ए ही, जो कि गलत है, चैलेंज कर देना। Which of the following plant is with hallucinogenic property? तो हेलुसिनेजिक मतलब नशीले पदार्थ कौन कौन है, तो ये भी है, ये भी है, ये भी है, तो more than one of the above. Poppy plant से क्या निकाला जाता है? तो देखो हसीस और कोकीन तो निकाला नहीं जाएगा, पोपी प्लांट से मार्फिन निकाला जाएगा। कोकीन जो होता है एरिथ्रोजाइलन कोका से निकाला जाता है। फ्लोरल फार्मूला में कैलिक्स को रिप्रेजेंट करते हैं के से, ये है आपका कोरोला, और ये है आपका पी से पेटल नहीं कहेंगे, पी से हम पेरियांथ कहेंगे ना, पेरियांथ, तो ए आएगा इसका आंसर। एक्टिनोमार्फिक और जाइगोमार्फिक नेचर ऑफ फ्लावर कब हम रिप्रेजेंट करते हैं? तो देखो एक्टिनोमार्फिक रहता है तो ऐसे बना देते हैं, जाइगोमार्फिक रहता है तो ऐसे, तो जब हम फ्लोरल फार्मूला लिखते हैं तब ऐसा हम करते हैं। सोलेनेसी फैमिली का करेक्टर क्या है? तो इसके पास देखो ओब्लिक ओवरी रहेगा और स्वेलन प्लेसेंटा रहेगा, यही है। ट्राइलाकुलर नहीं होता, ये बाइलाकुलर होता है, ठीक है, यूनिलाकुलर भी नहीं होता, तो आंसर हमारा सी आएगा। अगला हमारा क्वेश्चन है कॉल्चिसिन, जो कि माइटोटिक पॉइजन बोलते हैं, स्पिंडल फाइबर के फॉर्मेशन को रोक देता है और पॉलीप्लॉइडी कराता है। तो ये कॉल्चिकम ऑटोमोनेल से निकाला जाता है और ये लिलिएसी फैमिली से बिलोंग करता है। टेपल किस फैमिली में मिलता है? मतलब जब सेपल और पेटल डिफ्रेंशिएट नया रहे, सारे एक में रहे, तो ये मोनोकार्ट की फैमिली लिलिएसी में पाया जाएगा। ऐसा कौन सा प्लांट हार्मोन है जो सीड डार्मेंसी को ब्रेक करेगा? तो देखो सीड डार्मेंसी को ब्रेक कराने के लिए मेन काम है जिब्रेलिन का, लेकिन एथिलीन भी कराता है। तो ये आईबीजी कहाँ पे है? इंडियन बॉटनिकल गार्डन, तो आपका लखनऊ में है। तो इस तरीके से हमने bpsc 3.0 PGT का क्वेश्चन पेपर देखा। बड़ा ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन था। आप किसी भी एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं, देखो ये क्वेश्चन है ना, ये देखने के बाद आपका यहाँ पे आना चाहिए। अगर आप अगले साल के लिए भी तैयारी कर रहे हैं ना, यहाँ से जैसे अगर जितने भी 80 90 71 से क्वेश्चन था ना, 30 उधर 80 क्वेश्चन था, तो 80 क्वेश्चन में से आप एक्यूरेसी रेट आप 50% मान के चलिए, 50% आपका सही है तो आपका तैयारी सही है। अगर 50% से भी कम ही चीज़ें आ रही है तो लुटिया डूब जाएगी अगर पढ़ाई नहीं करेंगे तो। पढ़ाई कीजिए, समझ गए? चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो में कमेंट कर देना भाई, और लाइक सब्सक्राइब करो, 10,000 कराओ।